कि आज है दीपावली और मेरी और से आप सभी लोगों को दीपावली की धेर सारी सुब काम नाएं तो चलिए सुरू करते हैं आज का वीडियो जब हम जिन्दगी जी रहे होते हैं तो हमको बिल्कुल भी आइडिया नहीं होता कि आँगे आने वाला पल कैसा होगा हमारे साथ क्या क्या चीज़ें गुजरेंगी क्योंकि जिन्दगी कोई ऐसी चीज नहीं है कि रेल की पट्रियों पर दोड़ती है जो पहले से विछा दी गई और उपर हमारा जीवन दोड़ेगा जिन्दगी गंगा की धारा की तरह बहती है हमको जिस तरफ हमारा जीवन बहा करके ले जाता है हम जाते रहते हैं क्योंकि जो जो हम सोचते हैं वैसा वैसा ही होगा हमारी लाइफ में ऐसा बिलकुल भी तै नहीं है लेकिन एक चीज तै है जो हमारे दुख में हमारी बुरी से बुरी परिस्थितियों में भी हमारा साथ नहीं छोड़ता है अगर हमने उसका हाथ पकड़ रखा है और वो क्या चीजे हैं हम कभी गौल ही नहीं कर पाते हैं वो दो चीजे हैं एक तो हमारा हाऊसला और दूसरा हमारा हुनर इन दोनों का दामन पकड़ करके रखिए क्योंकि हमको नहीं पता कि हम जो जीवन में किस तरह का समय आएगा हमको क्या-क्या देखना पड़ेगा हमको कुछ नहीं पता रहता और जब कभी बुरा वक्त आता है और हमको बहुत सारे लोग होते हैं जो हमको आ करके हमको संबल बनाते हैं हमको धैरे देते हैं और बोलते हैं कि इसा कुछ ठीक हो जाएगा लेकिन वो कुछ समय के लिए होता है हमको हर वक्त जो होसला है हमारा वो हमको ताकत है हमारे पास जो लोग आते हैं हमारे पास जो लोग हमको धैर बनाने के लिए आते हैं वो केवल कुछ वक्त के लिए होते हैं लेकिन जो हमारा होसला होता है वो हमको दोवारा से उठ खड़ा होने में मदद करता है एक वही है जो हर वक्त हमारे साथ रहता है और हमको अंदर से मजबूती देता है, ताकत देता है इसलिए अपने हांसले को कभी मत हारने दीजे अंदर से जल्बा रखे कि हम फिर से उठ खड़े होंगे ये समय है कुछ वक्त के लिए है और ये बीट जाएगा, बहुत जल्दी बीट जाएगा और जो बुरी परिस्थितियां हैं, वो केवल कुछ वक्त के लिए है और ये समय बहुत जल्दी बीट जाता है अगर हमारा होसला हमारे साथ है दूसरा हमारा हुनर, इसका साथ कभी मत छोड़िए आपके पास जो भी हुनर है, उस पर गौर करिए और कभी आपको फुरसत निकाल करके मैं तो कहूंगी कि डेली फुरसत निकाल करके यदि आपको जो हुनर आता है, उसको तरास्ते रहे क्योंकि कभी-कभी जीवन में ऐसा वक्त आ जाता है कि हमारे लिए जो हम काम कर रहे हैं, उसमें दरवाजे बंद हो जाते हैं और फिर हम परिसान हो जाते हैं कि अब हम क्या करें लेकिन अगर हमारे पास कोई हुनर, जैसे कि गाना-गाना, डांस करना या कोई राइटिंग वर्क करना, कहानिया लिखना, खिलोने बनाना ऐसा कोई हुनर जो हमको अच्छा लगता हो, कुछ न कुछ इनसान को होता है कि अच्छा लगता है, तो उसको निखारते रहना चाहिए हमको डेली अपने खाली टाइम से निकाल करके, खाली समय निकाल करके अपने हुनर को तरास्ते रहना चाहिए, ताकि जब भी हमको उसकी जरूरत पड़े जब भी हमको ऐसा हो कि अब जो काम हम कर रहे थे उसके रास्ते बंद हो गए हैं तो हम उस हुनर के माध्यम से अपने आपको फिर से उठ खड़ा कर सकते हैं इसलिए अपने हुनर को जरूर तरास्ते रहना चाहिए तो दो चीजें लायत में जरूर याद रखिए एक तो हमारा होसला जिसे कभी किसी कीमत पर नहीं खत्म होने देना है और दूसरा हमारा हुनर इसे समय निकाल करके जरूर तरास्ते रहे यही दोनों हैं जो हमारे बुरे वर्त में हमारा साथ जरूर देते हैं चाहे कोई दे या ना दे तो आज का वीडियो कैसा लगा है अगर आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा चैनल परना है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा आप मिलेगे नेक्स वीडियों तब तक के लिए बाबाई